नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज गौरवशाली जीवन कैसे जिए, जिसकी रचना डॉक्टर विनोद के गुप्ता जी ने की है। इसके छठे और अंतिम भाग को मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। यहाँ अपने व्यक्तित्व के निखारने की बात की गई है। इच्छा का उद्गम आवश्यकता है और तृष्णा का स्रोत विकार है। योग के समान विपश्यना हमें स्वायत्त बनाती है। जैव रसायन स्तर पर विकारों का समन होने से हम स्वायत्त बन जाते हैं। गीता की मान्यता है कि स्थित प्रज्ञ होने पर हम कर्म करना बंद नहीं करते, बल्कि कर्म हमें बंधनों में नहीं बांधते। जिनका जीवन मोह से संचालित है, वे करुणा की वास्तविकता नहीं समझ सकते। मोह और करुणा में व्यापक अंतर है। मन के पूर्ण होने पर सारा संसार अमृत से भरपूर दिखाई पड़ता है, जैसे कि जूता पहने हुए पुरुष के लिए समस्त पृथ्वी चमड़े से ढकी हुई सी प्रतीत होती है। वशिष्ठ। बुद्धि और भावना का समन्वय। बुद्धि और भावना का समन्वय माने विवेक। विनोबा। नैसर्गिक गुण, लक्षण अथवा अवस्था पर चित्त को संयमित करने से किसी के भी विषय में भूत तथा भविष्य का ज्ञान हो जाता है। गीता।
क्रोध और अवसाद से घिरा व्यक्ति जरा जरा सी बात पर हाय हाय करने लगता है। सामान्य व्यक्ति भी मुसीबत आने पर अपनी आवश्यकताओं में कटौती करने लगता है, लेकिन जिनका विवेक पुष्ट होता है, वे सागर के समान तटस्थ रहते हैं। समुद्र में थोड़ी वर्षा और थोड़ी धूप का या वर्षा और धूप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसी प्रकार विवेकवान पुरुष घटनाओं से प्रभावित या यो कहें दुष्प्रभावित नहीं होते। अनुसंधान की प्रक्रिया में मौलिकता का अभाव होता है। मौलिकता व्यक्तित्व का एक गुण है। अनुसंधानों की परंपरा को ज्ञानी और मूढ़ दोनों ही आगे बढ़ाते हैं। ध्यान दें, मूढ़ तो आप जानते हैं ना, कौन होते हैं वे? मूढ़ जिनका ज्ञान भावनाओं से संचालित होता है, वही मूढ़ हैं। सचमुच ज्ञानी तो मौन ही रहता है, लेकिन मूढ़ तर्क के मामले में हमेशा तत्पर रहता है। शिक्षा इस तथ्य पर आधारित है कि आंतरिक क्षमताओं को विकसित करके बाह्य परिस्थितियों पर नियंत्रण प्राप्त किया जाए। विवेकी पुरुष की मौत कभी अचानक नहीं होती। जीन डे ला फॉन्टेन। अंत में गौरवशाली जीवन वही जी सकता है जिसमें करुणा, धैर्य, विवेक, साहस हो और हर हाल में मुस्कुरा रहा हो, क्योंकि जहाँ प्रकाश होगा वहाँ अंधकार गायब हो जाएगा। धन्यवाद, नमस्कार।